हेलो फ्रेंड्स, मैं Pinky Edu Hub Online Classes में आपका स्वागत करती हूं। फ्रेंड्स फ्रेंड्स मैं आपको Rajasthan GK के क्विज करवाती हूं और फ्रेंड्स आज मैं आपको Rajasthan GK में राजस्थान का एकीकरण एवं रियासतें से इन रिलेटेड मैं आपको क्वेश्चन कराऊंगी। इस टॉपिक से रिलेटेड मैं आज आपको क्वेश्चन करवाऊंगी फ्रेंड्स। तो चलिए हम क्लास को स्टार्ट करते हैं। आपका पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, भारत संघ अधिनियम पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले राजस्थान के प्रथम शासक कौन थे? क्या क्वेश्चन है फ्रेंड्स, देखिए ध्यान से सुने। भारत संघ अधिनियम पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले राजस्थान के प्रथम शासक कौन थे? तो राजस्थान के प्रथम शासक वो कौन थे जिन्होंने भारत संघ अधिनियम पत्र पर हस्ताक्षर किया था? तो देखिए फ्रेंड्स, वो बीकानेर के सादुल सिंह प्रथम। कौन थे फ्रेंड्स? बीकानेर के सादुल सिंह प्रथम। सादुल सिंह प्रथम ने वो ये पहले शासक है जिन्होंने भारत संघ अधिनियम पत्र पर हस्ताक्षर किया था। और ये कहाँ के हैं सादुल सिंह प्रथम? बीकानेर के। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, राज स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? मारवाड़। स्वतंत्रता के समय क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत मारवाड़ थी फ्रेंड्स। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस समिति ने मत्स्य संघ के वृहद राजस्थान में विलय की अनुशंसा की? कौन सी समिति ने मत्स्य संघ के वृहद राज, राजस्थान में विलय की अनुशंसा की? शंकर राव ने, शंकर राव ने की थी फ्रेंड्स। फिर देखते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के गठन की प्रक्रिया में कितना समय लगा? राजस्थान की गठन की प्रक्रिया में कितना समय लगा? तो देखिए फ्रेंड्स, आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। आठ वर्ष सात महीने और चौदह दिन लगे राजस्थान के गठन की प्रक्रिया को पूरा होने में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य संघ की मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय कब हुआ? मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय कब हुआ? तो देखें पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को। पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को मत्स्य संघ का विलय राजस्थान में किया गया था। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, किस संविधान संशोधन अधिनियम ने राजस्थान में राज प्रमुख संस्था का लोप किया? कौन से संविधान संशोधन अधिनियम ने राजस्थान में राज प्रमुख संस्था का लोप किया? तो देखिए फ्रेंड्स, सातवां संविधान संशोधन अधिनियम। कौन सा है फ्रेंड्स? सातवां संविधान संशोधन अधिनियम। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संयुक्त राजस्थान का 8 अप्रैल 1948 को किसने उद्घाटन किया? संयुक्त राजस्थान का 8 अप्रैल 1948 को किसने उद्घाटन किया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 18 अप्रैल 1948 को संयुक्त राजस्थान का उद्घाटन किया था फ्रेंड्स। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार ने 5 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को सिरोही का प्रशासन किस सरकार को सौंपा? भारत सरकार ने 5 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को सिरोही का जो प्रशासन है वो कौन सी सरकार को सौंपा था? भारत सरकार ने बंबई। भारत सरकार ने क्या किया था फ्रेंड्स? बंबई को 5 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को सिरोही का सारा प्रशासन सौंप दिया था। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में अजमेर के विलय के समय वहां का मुख्यमंत्री कौन था? राजस्थान में जब अजमेर का विलय के समय वहां का मुख्यमंत्री कौन था? हरिभाऊ उपाध्याय। हरिभाऊ उपाध्याय जब अजमेर के विलय हो, राजस्थान में अजमेर का विलय हो रहा था तब वहां के मुख्यमंत्री थे। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य संघ का कौन सा राज्य जनता के बहुमत के आधार पर उत्तर प्रदेश के विलीनीकरण के लिए तैयार था? मत्स्य संघ का कौन सा राज्य जनता के बहुमत के आधार पर उत्तर प्रदेश के विलीनीकरण के लिए तैयार था? ढोलपुर। फिर next question, sir V T Krishna Krishnamachari किस राज्य के दीवान थे? सर वीटी कृष्णमाचारी किस राज्य के दीवान थे? जयपुर के। जो सर वीटी कृष्णमाचारी जयपुर राज्य के दीवान थे फ्रेंड्स। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, भारतीय संविधान के अनुसार, भारतीय संविधान के अनुसार राजस्थान के भारत के किस श्रेणी के राज्य में रखा गया? भारतीय संविधान के अनुसार जो राजस्थान को भारत के किस श्रेणी के राज्य में रखा गया है? तो द्वितीय श्रेणी भाग बी। कौन से श्रेणी में रखा गया है? श्रेणी के राज्य में रखा गया है फ्रेंड्स, द्वितीय श्रेणी भाग बी। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, राजस्थान निर्माण के सम, राजस्थान निर्माण के प्रथम चरण में मत्स्य संत का नाम रखने का सुझाव किसने दिया? राजस्थान के निर्माण के प्रथम चरण में मत्स्य संत का नाम रखने का सुझाव किसने दिया? के एम मुंशी ने। के एम मुंशी ने जब राजस्थान का निर्माण का जब प्रथम चरण था उसमें मत्स्य संत का नाम रखने का सुझाव दिया था फ्रेंड्स। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, बृहत्तर राजस्थान का उद्घाटन किसने किया? बृहत्तर राजस्थान का उद्घाटन किसने किया फ्रेंड्स? तो सरदा, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था उद्घाटन। सरदार वल्लभ भाई पटेल ने बृहत्तर राजस्थान का उद्घाटन किया था फ्रेंड्स। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आजादी के बाद आजादी के बाद जोधपुर के कौन सा शासक अपनी रियासत को एक स्वतंत्र इकाई रखना चाहता था? आजादी के बाद जोधपुर का कौन सा वो शासक था जो अपनी रियासत को एक स्वतंत्र इकाई रखना चाहता था? तो महाराजा हनुवंत सिंह। महाराजा हनुवंत सिंह आजादी के बाद क्या चाहते थे? जो वो जोधपुर के शासक थे, जोधपुर के शासक महाराजा हनुमंत सिंह क्या चाहते थे? जो उनकी रियासत है वो एक स्वतंत्र इकाई में उसको रखना चाहते थे फ्रेंड्स। फिर देखें नेक्स्ट क्वेश्चन, अजमेर मेरवाड़ा का राजस्थान में कब विलय हुआ? अजमेर और मेरवाड़ा का राजस्थान में कब विलय किया गया? तो 1 नवंबर 1956 को। अजमेर और मेरवाड़ा का 1 नवंबर 1956 को राजस्थान में विलय किया गया था फ्रेंड्स। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दो क्षेत्रों के विलय के साथ 1956 में राजस्थान का एकीकरण पूर्ण हुआ, वह थे। दो क्षेत्रों का विलय हुआ था 1956 में, राजस्थान का एकीकरण पूर्ण हुआ था, जिससे वो कौन से थे? आबू रोड देलवाड़ा एवं अजमेर। आबू रोड देलवाड़ा एवं अजमेर, ये दो क्षेत्रों के विलय के साथ 1956 में राजस्थान का एकीकरण पूर्ण हुआ था फ्रेंड्स। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, 1948 में किस राज्य के शासक को मत्स्य संघ का राज प्रमुख बनाया गया? 1948 में कौन से राज्य के शासक को मत्स्य संघ का राज प्रमुख बनाया गया? तो ढोलपुर को। ढोलपुर को 1948 में मत्स्य संघ का राज प्रमुख बनाया गया था फ्रेंड्स।
फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया? मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया? तो शोभाराम कुमावत को। शोभाराम कुमावत को मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की रियासतों के एकीकरण के समय जोधपुर का राज्य का महाराजा कौन था? राज, राजस्थान की रियासतों के समय, राजस्थान की रियासतों के एकीकरण के समय जोधपुर राज्य का जोधपुर राज्य का महाराजा कौन था? हनुवंत सिंह। हनुवंत सिंह जोधपुर राज्य के महाराजा थे फ्रेंड्स। कब थे? राजस्थान की रियासतों के एकीकरण के समय। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अजमेर और मेरवाड़ा का राजस्थान में कब विलय हुआ? एक नवंबर 1956 में। राजस्थान अजमेर और मेरवाड़ा का राजस्थान में एक नवंबर 1956 में विलय हुआ था फ्रेंड्स। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चंस पूरे होते हैं। एक बार हम इसको जल्दी से रिवाइज कर लेते हैं, जिसको ये जिससे आपको क्वेश्चंस और अच्छे से याद हो जाएंगे। फ्रेंड्स ये जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको कराए हैं, आप क्लास अटेंड कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हो रहे हैं। और फिर अगर आपको कोई डाउट रहता है तो आप मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं फ्रेंड्स। चलिए स्टार्ट करते हैं, एक बार रिवाइज कर लेते हैं फटाफट। भारत संघ अधिनियम पत्र पर हस्ताक्षर करने वाले राजस्थान के प्रथम शासक कौन थे? बीकानेर के सादुल सिंह प्रथम। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय राजस्थान में क्षेत्रफल की क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ी रियासत कौन सी थी? मारवाड़। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, किस समिति ने मत्स्य संघ के वृहत राजस्थान में विलय की अनुशंसा की थी? शंकर राव ने। राजस्थान के गठन की प्रक्रिया में कितना समय लगा? तो आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। आठ वर्ष सात माह चौदह दिन। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य संघ का राजस्थान में विलय कब हुआ? पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को। पंद्रह मई उन्नीस सौ उनचास को हुआ था विलय। किस संविधान संशोधन अधिनियम ने राजस्थान में राज प्रमुख संस्था का लोप किया? सातवां संविधान संशोधन अधिनियम। संयुक्त राजस्थान का 8 अप्रैल 1948 को किसने उद्घाटन किया? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किया था उद्घाटन।
भारत सरकार ने 5 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को सिरोही का प्रशासन किस सरकार को सौंपा? तो बंबई सरकार को सौंपा था। अजमेर, राजस्थान में अजमेर के विलय के समय वहां का मुख्यमंत्री कौन था? हरिभाऊ उपाध्याय। मत्स्य संघ का कौन सा राज्य जनता के बहुमत के आधार पर उत्तर प्रदेश के विलीनीकरण के लिए तैयार था? ढोलपुर। सर वी टी कृष्णमाचारी किस राज्य के दीवान थे? जयपुर के। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अनुसार राजस्थान को भारत के किस श्रेणी राज्य में रखा गया? तो द्वितीय श्रेणी भाग बी, द्वितीय श्रेणी भाग बी के अंतर्गत रखा गया था फ्रेंड्स, इस श्रेणी के अंतर्गत रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान निर्माण के प्रथम चरण में मत्स्य संघ का नाम रखने का सुझाव किसने दिया था? के एम मुंशी ने। बृहत्तर राजस्थान का उद्घाटन किसने किया? बृहत्तर राजस्थान का उद्घाटन सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। आजादी के बाद, आजादी के बाद जोधपुर का, जोधपुर के कौन सा शासक अपनी रियासत को एक स्वतंत्र इकाई के रूप में रखना चाहता था? महाराजा हनुवंत सिंह। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजमेर मेरवाड़ा, अजमेर और मेरवाड़ा का राजस्थान में कब विलय हुआ? कब हुआ था विलय? 1 नवंबर 1956 में। कब हुआ था फ्रेंड्स? 1 नवंबर 1956 में विलय किया गया था अजमेर और मेरवाड़ा का राजस्थान में। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, दो क्षेत्रों के विलय के साथ, दो क्षेत्रों के विलय के साथ 1956 में राजस्थान का एकीकरण पूर्ण हुआ। वह थे, वह कौन से दो राज क्षेत्र ऐसे थे जिनके विलय के साथ उन्नीस सौ छप्पन, छप्पन में राजस्थान का जो एकीकरण है वो पूर्ण हो गया था? तो वो कौन से थे दो क्षेत्र? आबू रोड डेलवाड़ा और अजमेर। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1948 में किस राज्य के शासक को मत्स्य संघ का राज प्रमुख बनाया गया? ढोलपुर को। किसे बनाया गया फ्रेंड्स? ढोलपुर को। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री किसे नियुक्त किया गया? मत्स्य संघ का प्रधानमंत्री शोभाराम कुमावत को नियुक्त किया गया था फ्रेंड्स। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की रियासतों के एकीकरण के समय जोधपुर राज्य का महाराजा कौन था?
राजस्थान के रियासतों के एकीकरण के समय जोधपुर राज्य का महाराजा कौन था? हनुवंत सिंह। तो फ्रेंड्स, आज की क्लास और आज के क्वेश्चंस इतने खत्म होते हैं, समाप्त होते हैं। कल मैं आपके लिए और नए क्वेश्चंस लेके आऊँगी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेके आऊँगी जो आपके अपकमिंग एग्जाम में आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाले हैं। तो प्लीज़ क्लास को अटेंड करिए और जो आपके आप अपना एग्ज़ाम क्रैक करना चाहते हैं, गवर्नमेंट जॉब पाना चाहते हैं, तो प्लीज़ आप क्लास को पूरा पूरा अटेंड कीजिए। और वीडियो अच्छा लगे, क्लास अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूले फ्रेंड्स। और जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब करे फ्रेंड्स चैनल को। ओके फ्रेंड्स, कल मैं आपके मिलती हूँ कल फिर से नए क्वेश्चंस के साथ। Okay friends, have a nice day, bye bye.